begusarai के लाखों थाना क्षेत्र के खातोपुर में मुस्लिम समुदाय के लोगों ने भगवान शिव के मंदिर में स्थापित shivling को चापाकल के हैंडल से तोड़ दिया। और इतना ही नहीं, ये भी सुनने में आ रहा है कि वहां पर मुस्लिम समुदाय के लोग मंदिर में बैठकर पार्टी किया करते थे, शराब पिया करते थे और मंदिर के बगल में ही मुर्गा मांस मछली जो है वो काटा जाया करता था। और उसके बाद भारी बवाल मच गया है। और इतना ही नहीं, मौके पर एसपी, डीएसपी, एसडीओ, एसडीएम सब लोग पहुंच चुके हैं। केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh भी पहुंचे और भारी बवाल मचा हुआ है और वहां पर भारी पत्थरबाजी भी हुई है। इस 4 से 5 मिनट की रिपोर्ट में हम तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। हिंदू जो है वो जातियों में बटा हुआ है और जाति जनगणना तो Bihar सरकार ने खासकर इसीलिए करवाया था ताकि लोग जो हैं वो जातियों में बढ़ जाएं, कोई ये अपने आप को हिंदू ना कह सके। लोग ये कहे कि हम राजपूत हैं तो हम चमार हैं तो हम पासवान हैं तो हम ये हैं तो हम वो हैं। और ये हर सरकार तुष्टिकरण की राजनीति करती है, चाहे वे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही क्यों ना हो। और हिंदुओं की ऐसी स्थिति इसीलिए है क्योंकि हिंदू एकजुट नहीं है, तभी तो हिंदुओं की भावना के साथ लगातार खिलवाड़ किया जा रहा है। और जो अभी सूचना आ रही है उसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि कैसे भगवान शिव के मंदिर में घुसकर shivling को खंडित कर दिया जाता है, वहां पर शराब मांस मछली का सेवन किया जाता है, मंदिर में घुस करके शराब पार्टी की जाती है। और जो मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जो जानकारी आ रही है उसे हम आपको बताने जा रहे हैं कि दरअसल बताया जा रहा कि ये मामला begusarai जिले का है और begusarai जिले के लाखों थाना क्षेत्र के खातोपुर गांव का बताया जा रहा है। और बताया जा रहा कि मुस्लिम समुदाय के लोगों द्वारा शिव मंदिर में बने shivling को चापाकल के हैंडल से तोड़कर क्षतिग्रस्त कर दिया गया। वहीं shivling टूटने के बाद गुस्साए स्थानीय लोगों ने NH 31 को जाम कर दिया। पुलिस वालों पर पत्थरबाजी हुई है और पुलिस वालों पर पत्थरबाजी इसी के लिए हुई है क्योंकि वहां के स्थानीय लोग लगातार पुलिस बल को सूचना दे रहे थे, लेकिन पुलिस कोई भी कार्रवाई नहीं कर रही थी। और जहां पर यह मंदिर स्थित है वहां पर आसपास मुस्लिमों की जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा है। और ज़रा सोचने की बात है कि यही अगर कोई मस्जिद में अगर हो जाता तो अभी सारे नेता नंगा नाच शुरू कर देते। और इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है कि मुस्लिम समुदाय जो है एक मुश्त होकर के किसी भी पार्टी को वोट करता है। मुस्लिम समुदाय में एकता है और इसी का नतीजा है कि कोई भी मुस्लिम समुदाय का व्यक्ति अगर गलती भी अगर करता है तो प्रशासन उस पर हाथ उठाने की हिम्मत नहीं दिखा पाता। कोई भी सरकार मुस्लिम समुदाय के खिलाफ बोलने की हिम्मत नहीं जुटा पाता। कोई भी न्यूज़ चैनल मुस्लिम समुदाय के खिलाफ खबर दिखाने की हिम्मत नहीं कर पाता ताकि उसके सब्सक्राइबर ना कम हो जाए, उसके व्यूअर्स ना कम हो जाएं। लेकिन Positive India व्यूअरशिप के लिए काम नहीं करता, देश हित के लिए काम करता है, धर्म के हित के लिए काम करता है और धर्म के हित के लिए जिसके खिलाफ भी आवाज़ उठाना पड़ेगा Positive India हमेशा आवाज़ उठाता रहेगा। आपको बताते चले कि दरअसल shivling टूटने से गुस्साए लोगों ने खातोपुर चौक स्थित दर्जनों दुकानों में जमकर तोड़फोड़ की और घंटों तक उत्पात मचाया। इस दौरान NH 31 लगभग 5 घंटे तक जाम रहा। इस घटना के बाद इलाके में स्थिति काफ़ी तनावपूर्ण बनी हुई है और लोगों में काफ़ी ज़्यादा आक्रोश देखा जा रहा है। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर सैकड़ों की संख्या में पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। घटनास्थल पर begusarai के एसपी योगेंद्र कुमार, डीसीपी अमित कुमार और हेडक्वार्टर डीएसपी निशित प्रिया सहित मौके पर कई थाना की पुलिस जो है वो पहुंच करके मामले को संभालने की कोशिश कर रही है। इससे आक्रोशित लोगों ने पुलिस बलों पर भी पत्थरबाजी की है। वहीं आपको बताते चले कि केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh भी मौके पर पहुंचे और आपको बताते चले कि केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh अभी begusarai से ही सांसद हैं और बताया जा रहा कि पुलिस के द्वारा लोगों पर लाठीचार्ज भी की गई है। यानी कि एक तो दूसरे समुदाय के लोग पहले मंदिर में घुस करके भगवान शिव के shivling को तोड़ देते हैं और उसके बाद जब लोग आक्रोशित होकर पत्थरबाजी करते हैं, लोग नाराज होते हैं, तो उसके बाद पुलिस उन पर लाठीचार्ज करती है। लेकिन यही पुलिस पहले ऐसी कार्रवाई करने की हिम्मत क्यों नहीं दिखा पाई थी, ये सबसे बड़ा सवाल है। और वहीं आपको बताते चले कि सदर हेडक्वार्टर डीएसपी निशित प्रिया ने कहा है कि कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा मंदिर में बने shivling तोड़ी गई है। इसी से आक्रोशित लोगों ने NH 31 को जाम कर जमकर बवाल किया। और वहीं सबसे बड़ी बात आपको हम बताते चल रहे हैं, आप जरा इस बात को ध्यान से सुनिएगा। ये जो रिपोर्ट हम आपको बता रहे हैं ये एबीपी न्यूज़ की रिपोर्ट है और एबीपी न्यूज़ क्या लिख रहा है कि असामाजिक तत्वों ने shivling को तोड़ा। क्या एबीपी न्यूज़ जो है इतना ज़्यादा डरपोक है और इतना ज़्यादा मतलब डरगुह है कि ये साफ साफ क्यों नहीं लिखा कि मुस्लिम समुदाय के लोगों ने तोड़ा है? क्या एबीपी न्यूज़ को डर लगता है? ये जितने भी नेशनल मीडिया चैनल है, अगर यही कोई हिंदू अगर मस्जिद में घुस करके ऐसा अगर कृत्य को अंजाम दिया होता तो पूरे के पूरे लाइन में लिखा जाता और हेडलाइंस दिया जाता कि हिंदुओं ने मस्जिद में घुस करके तोड़ फोड़ की, लेकिन जब मुसलमान समुदाय के लोग तोड़ फोड़ करते हैं तो नेशनल मीडिया चैनल लिखता है कि असामाजिक तत्वों ने तोड़ फोड़ की है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि आखिर तुष्टीकरण की राजनीति ना सिर्फ सरकार करती है, ना सिर्फ मीडिया करती है, ना सिर्फ पुलिस प्रशासन करती है, बल्कि तमाम तरीके के लोग भी करते हैं। और सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इन घटनाओं पर कोई भी संज्ञान नहीं लेते। मुख्यमंत्री Nitish Kumar और Tejashwi Yadav की तो कुछ बात करना ही बेकार है। और सबसे बड़ी बात तो ये समझ लीजिए कि हिंदुओं की इससे भी बुरी स्थिति होगी, एक एक कर सारे मंदिर तोड़े जाएंगे। ठीक उसी तरीके से जब मुगल आक्रांताओं ने हमारे देश के तमाम मंदिरों को तोड़ दिया था, हमारे प्रभु श्री राम के मंदिर को तोड़ दिया गया था और वहाँ पर बाबरी मस्जिद बना दी गई थी, तो आखिर इन सब का जिम्मेदार कौन है? तो इस सब का जिम्मेदार हिंदू है, क्योंकि उसमें एकता नहीं है और एकता में ही शक्ति होती है। अगर आप एक नहीं हुए तो आपके मंदिर को ऐसे ही बार बार तोड़ा जाएगा और आप जब आक्रोशित होकर इसके लिए आवाज़ उठाएंगे तो पुलिस प्रशासन आप पर लाठीचार्ज करेगी, उल्टे आप पर FIR दर्ज करेगी। इस मुद्दे पर आपका क्या कहना है, आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। और सारे हिंदुओं से Positive India यही निवेदन करता है कि जात पात में ना बट करके आप एक धर्म है आपका, आप हिंदू धर्म के नीचे धर्म की आप रक्षा कीजिए, धर्म आपकी रक्षा करेगा। आप अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, जय जय श्री राम।